हाई गाईज आज हम लोग पढ़ेंगे array of structure ठीक है array of structure क्या होता है और इसकी आज़सकता हमें क्यों पढ़ी वो इसको कैसे यूज़ करना है ठीक है यह सारे सवाल जो हमारे मन में भी है इसका हम लोग जवाब ढूदने की कोजिस करेंगे तो सबसे पहले array of structure क्या होता है ठीक suppose कि आप एक classroom में बलब classroom का आपके प्रोग्राम बनाना है जिसमें कि आपको सही बच्चों के नाम और उनके role number उनसे पूछने है उनका record रखना है और उनको output screen पर दिखाना है ओके एक class में मैंने आपको कहा कि आप एक class में जाईए उस class में आप हर एक बच्चों का नाम और role number input की रूप में लीजिए और उसको print कीजिए ये मैंने आप से का ठीक है आप सोच रहे हैं कि कैसे ये program बनेगा आप सबसे पहले ध्यान इस बात कर देंगे कि class में student है और हमें क्या लेना है input नाम लेना है और role number लेना है यनिकि name एक class में हो सकता है कि 50 student हो 60 student हो सकता है 100 student हो 1500 student हो लेकिन सभी का सिर्फ हमें नाम और role number ही लेना है इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं लेना है तो array of structure का meaning ये होता है कि structure का array यानि कि structure का जो भी structure structure means क्या पहले ये हम लोग already समझ चुक है लेंगे फिल्में लोग देखता है structure means different type of data type का different type अलग अलग data type का एक collection और array of structure means is collection का एक collection तो पहले concept clear कर लेते हैं ताकि code में समझ माया तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें हर बच्चे से नाम और role number लेना है input में यानि कि पहला बच्चा नाम और role number बताएगा फिर दूसरा बच्चा भी मुझे नाम और role number ही बताएगा यानि कि अगर मैं एक variable एक student से प्लेकर चलूँ stu1 जिसे मैंने यहान लिखका है stu1 ठीक है stu1 में मुझे क्या चाहिए एक student है stu1 जिसका नाम है stu1 इसका नाम है वह एक पहला student है मेरा उसमें उसका मुझे चाहिए नाम और role number फिर stu2 होगा इसका भी मुझे चाहिए नाम और role number फिर stu3 होगा कोई student इसका मुझे चाहिए नाम और role number ठीक है तो इसको आप इस तरह ना करके आप चाहें तो इस तरह भी कर सकते है stu1 stu2 यानि कि आप अलग-अलग create कर रहे हैं एक student यह पहला student है आपका यह दूसरा student है यह तिसरा student है जिसका input जो है वह same है आपको नाम ही पूछना उससे और role number ही पूछना हाँ भले ही नाम अलग होगा सभी student का अलग-अलग नाम होगा अलग अलग रोल नंबर हो ठीक है लेकिन आपको उसे पूछना उसका नाम ही है रोल नंबर ही है इसे कुछ अलग नहीं तो तीन वेरियेबल ना create करके हम यहां structure का एक array बनाने इस्टुडेंट का मैं यहां example मैंने लिया हुआ है ठीक है 100 यहाँ फिर 200 का मैंने नहीं लिया यहाँ प्रिट्ट का लिया हुआ हुआ thisoule लिए तो अलग अलग student का नाम ना लिख कर या फिर अलग student का नमर ना लिख कर याँसा नहीं कि पहला student का तिरा onset host ना लिख कर हम स्टुडेंट a structure student का एक आरे करते हैं ठीक है यानि कि इसमें हम लोग तीन स्टुडेंट का नाम और रोल नंबर दोनों स्टूर कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं वहां देखेंगे अभी हम थोड़ी दिर में ओके केशिक की concept के लिया है分ने तरह कंःर किसे स्ट्रक्चर का की क्या होता है ठीक है यानि कि अस्ट्रक्चर का हम लोगों एक एरे क्रियेट किया हुआ जिसदे के अगल लोग हम देखा कि थ्री स्ट्डेंट हैं यहां त्री स्टुडेंट हम लोग लिखा थे हैं STU, STU1, STU2 इतना हम लिखा थे हैं STU, STU पहला स्टुडेंट, STU1 दूसरा स्टुडेंट, STU2 तिसरा स्टुडेंट अगर तीन स्टुडेंट ठीक है आपको ऐसा अगर अगर अप्रेड नहीं करना चाहते हैं आपने किया STU1, STU1, STU2 इससे अगर त्री स्टुडेंट का आपको डाटा स्टूर करना चाहते हैं बहुत अच्छी बात चलिए ऐसे भी हो सबता है ठीक है लेकिन यही मैं कह दूं आपसे कि तीन नहीं जित क्लास में कुल मिलाकर 500 स्टुडेंट हैं तो 500 यानि कि 500 स्टुडेंट का डाटा आप मुझे अला कर दीजिए तो फिर आपको प्रोल्म हो जाएगी क्योंकि आप इसमें structure variable बहुत ज्यादा create नहीं कर पायाँगे इस्टुड़ फिर इस्टुड़ इस्टुड़ इस तरह करके आपको 500 structure variables create करनी होगे तो instead of that one आप क्या कर सकते हैं आप array create कर सकते हैं 500 का ठीक है variable name same रहेगा जिससे हम लोगों array में पढ़ा था वो बिल्कुल वही concept है ठीक है बस इसमें structure है structure of array बागी concept बिल्कुल वही है तो यहां 500 का नहीं लेकर चलेंगे हमों थरीका लेकर सकते हैं आगे आते है code my hope की यहां तक सबका clear हो गया होगा scenario क्या है इस प्रोग्राम का array of structure का okay तो तीन student का हम लोग name और rule number store करेंगे okay int i लिया है मैंने loop चलाने के लिए loop start किया है मैंने यहां i zero i less than three i plus plus print type के दुरू क्या होगा इंटर नेम scanf में ध्यान दीजेगा scanf % as ampersand stu सबस्क्रिप्ट मैंने लिखा हुआ है यहां i वह भी stu में यानि कि structure variable में चुकि structure variable जो हमारा array type का है इसलिए हमें structure variable में ही सब script लिखना है ना की member में member हमारा array नहीं यह तो 1d array है character का 1d array तो यह तो होता ही है ठीक है ना में string और आपको stroke करना है तो आपको 1d array लेना पड़ता है character के तो लोग जानते है ठीक है चुकि हमारा यहां array नहीं है ठीक है यह 2d array होता तो हम लोग यहां आगे compliment करते है ठीक है खेर अब लोग यहां नहीं जाएंगे simply हम लोग इतना समझते हैं कि चुकि हमारा यह array टाइप का नहीं है इसलिए हम लोग यहां नहीं लिखेंगे i इसके बजाए array हमारा क्या हमारा structure array टाइप का इसलिए हम लोग यहां सबस्क्रिप्ट लिखेंगे i hope key clear है कोई doubt है तो आप comment कर सकते हैं print app next line में आते हैं हम लोग print app इंटर रोल नंबर फिर scan app में %d & stu i सबस्क्रिप्ट में i लिखें है हमने dot roll number तो यह जो पूरा आपको दिख रहा है iam %stu सबस्क्रिप्ट में i dot roll number तो यह इसका है ठीक है इसमें देखें कि यहां कोई भी array नहीं है अगर array होता तो हमें यहां भी i लिखना पड़ते हैं इसके बार हम लोग बाद अगले वीडियो में और प्रोग्राम बनाएं इसमें दोनों में सबस्क्रिप्ट देखेंगे कि कैसे वह काम करेगा ओके फिला हम लोग इसी में रहते हैं तो इस तरह से जब यह लूप पहली बार चलेगा जीरो होगा तो यहां भी जीरो होगा यहां भी जीरो होगा तो यह पहला student का नाम और रोल नमर श्टोर हो जाएगा structure stu 0 में ओके श्टोर हो गया then दूसरी बार लूप चलेगा यहां stu 1 होगा यहां भी stu 1 होगा यहां stu 1 में दूसरी student का data store होगा फिर stu 2 में तीसरी student का data store होगा data store होगा हमारा यहां से यहां तर codes में तो हम लोग उसी को print कर देंगे okay printing का जो है वो बिल्कुल simple है पहले ही हम देख चुके हैं बस यहां आपको sub script use करना पड़ेगा stu 0 name में जो भी होगा वह पहले output screen पर देखेगा फिर stu 1 में जो होगा वह दिखेगा फिर stu 2 में होगा वह आपको देखेगा इस करम लब कुछली रन कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या है okay inter name मैं नाम inter कर रहा हूं राज 101 then second student का नाम inter करूंगा मैं प्रेस इंटर एंड आप दे सकते हैं student name राज जो पहले student का रिकॉर्ड है यहां सो कर रहा दूसरी student का रिकॉर्ड है यहां तीसरी student का रिकॉर्ड है इस तरह से array अब structure create करके हम लोग more than one student but same data होना चाहिए means name rule number same data होना चाहिए more than one structure का sorry more than one person का हम लोग array of structure के through उसका data store कर सकते हैं और print कर सकते हैं उसको use कर सकते हैं यह मुझे लगता है यह real world programming programming बहुत ही useful है ठीक है इसलिए इसको ध्यान में रखिए गो ठीक से समझ लेजी कैसे इसका इस्तमाल किया गया है अगर कोई भी doubt है तो comment कीजी thanks for watching this video